हेलो नमस्कार my dear students, मैं S K Mathur G two S academy में आप सभी का स्वागत करता हूँ। जैसा कि आपको पता है बच, बच्चों काफ़ी प्रिपरेशन कर रहे हैं UPSSSC JE का जो एग्ज़ाम है आपका 2016 का सेकेंड वाला, उसका एग्ज़ाम आपका आ, जो डेट डिक्लेयर हुई है वो आप सबको पता है और काफ़ी नज़दीक आ गई है, 19/12/2021 को है। उससे पहले मैं काफ़ी वीडियो डाल चुका हूँ, लेकिन अब मैं आपको एंड मोमेंट पे जो आपको 19 को पेपर है आपको आ, SAFE SCORE क्या होगा और आपको कैसे लास्ट मोमेंट में क्या क्या करना है जिससे आप अच्छी अच्छे तरह से अटेम्प्ट करेंगे पेपर में तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। मैं आपको ये चीज़ें क्लियर करने जा रहा हूँ, आप ध्यान से इसमें देखिएगा। देखिए, जैसा कि आप सबको पता है कि आपका जो U P P S U P triple S C का जो एग्ज़ाम है वो फर्स्ट पार्ट फर्स्ट पार्ट में जो है भाग एक भाग दो में पेपर वन जो है वो आपका जो पहला है भाग वन में, भाग वन में मेनली आपका जो है वो आपका सामान हिंदी और इंग्लिश है, हिंदी एंड इंग्लिश। देखिए आपको जितने क्वेश्चन आए उतने अटेम्प्ट करिएगा और फालतू क्वेश्चंस में देखिए क्वेश्चन जो होंगे वो पचास क्वेश्चन होंगे और जो मार्क्स हैं वो सौ मार्क्स के होंगे, हंड्रेड मार्क्स का। और इसी में फर्स्ट पेपर में भाग दो जो है आपका, भाग दो जो है वो आपका होगा, आपको पता होगा इसमें एप्टीट्यूड होगा, बहुत आसान आएगा, एप्टीट्यूड का लेवल हाई नहीं होगा ज़्यादा, और जीके होगा, जनरल नॉलेज, और आपका कंप्यूटर होगा। इसके क्वेश्चन आपके जो होंगे सौ क्वेश्चन होंगे लेकिन वो चार सौ मार्क्स के होंगे, सौ क्वेश्चन होंगे लेकिन वो चार सौ मार्क्स के होंगे। तो इस पर आपको इस इन दोनों के लिए आपको समय कितना मिलेगा, इन दोनों के लिए समय आपको मिलेंगे दो टू आवर्स, टू आवर्स, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि my dear गलत क्वेश्चन मिनिमम अटेम्प्ट करने हैं, जिसमें डाउट लगे उसको छोड़ते जाइए। लास्ट में हम आपको SAFE SCORE भी बताएंगे कितना रहेगा जो आप अच्छे से पेपर अटेम्प्ट कर सकें। सेकेंड पेपर जो है वो आपका टेक्निकल है, तो इसमें आपके सेकेंड पेपर जो है आपका वो टेक्निकल है। इसमें एक ही पेपर होगा, जो भी आपकी ब्रांच है, सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, जो भी आपकी ब्रांच है उसका होगा। तो इसमें आपको टेक्निकल आप लोग लगभग तैयार कर चुके होंगे, अभी नहीं हुआ तो केवल रिवीजन करिएगा, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, जितना हो गया उतना सॉलिड तैयार करके जाइए। और एंड मोमेंट पे आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करके जाइए। और जो आपने शॉर्ट नोट्स बनाए होंगे, मैंने कई बार बताया केवल शॉर्ट नोट्स के एंड मौके पे अभी जो दो तीन दिन बचे हैं केवल शॉर्ट नोट्स पढ़ने पढ़ने आपको। इसमें 125 क्वेश्चन होंगे जो कि 500 नंबर के होंगे, ठीक है। इंटरव्यू हट चुका है, आपको पता होगा कि इंटरव्यू हट चुका है। तो अब इसमें आपको देखिए पहले नेगेटिव मार्किंग नहीं होती थी, ये भी आपका टेक्निकल जो है ये वाला, ये भी आपका टू आवर्स का है, ठीक है। तो दो पेपर हैं आपके, पेपर वन और पेपर टू, दो दो घंटे के हैं। बीच में आपको गैप मिलेगा, एडमिट कार्ड शायद आ चुका होगा, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल चुकी होगी कि क्या है, ठीक है। अब आगे हम सेफ SAFE SCORE क्या होगा उसकी बात करते हैं। SAFE SCORE, ठीक है, SAFE SCORE आपका क्या होगा उसकी हम बात करते हैं। देखिए SAFE SCORE, SAFE SCORE तो ये टोटल आपका कितने मार्क्स का, थाउजेंड मार्क्स का है। क्वेश्चंस कितने हो जाएंगे, two seventy five question, two seventy five question, और मार्क्स जो होंगे वो थाउजेंड।
अब थाउजेंड में से देखिए, जैसे कि 2016 के बाद आपका जेई का कोई एग्ज़ाम नहीं हुआ है, 2016 से 2021 आ गया और जो पिछली विज्ञप्ति थी उसका ही पेपर नहीं हो पाया। तो ये काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है जो स्टूडेंट जेई की तैयारी कर रहे हैं। आ, ये बहुत ही गलत है, हर साल एग्ज़ाम होना चाहिए, लेकिन ये आप टाइम स्पेन देखिए, और वो भी एकदम इलेक्शन के टाइम एग्ज़ाम हो रहा है। इससे पहले अभी तक ये एग्ज़ाम गवर्नमेंट बनते ही हो जाना चाहिए था। तो स्टूडेंट्स के भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है और कुछ नहीं है। बहुत गुस्सा है इस चीज़ को लेके स्टूडेंट्स में भी और जो टीचर्स हैं उनको उनमें भी कि स्टूडेंट्स के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए। और भी विज्ञप्ति आनी चाहिए थी पाँच साल में, लेकिन कुछ हुआ नहीं, पिछला ही एग्ज़ाम नहीं हुआ। काफ़ी बच्चे पाँच साल से वेट कर रहे हैं, आप सोचिए उनकी क्या कंडीशन होगी। तो ये गलत चीज़ है। अब देखिए, हम आपको सेफ़ स्कोर बताते हैं क्या हो सकता है सेफ़ स्कोर। आप देखिए, पहले तो आप अटेम्प्ट करिएगा मैक्सिमम करेक्ट क्वेश्चन, ठीक है, ज़्यादा रॉन्ग क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट नहीं करना, जितने मैक्सिमम आप अटेम्प्ट कर सकते हैं जो आते हैं। और सेफ स्कोर लगभग जो आपका होगा, क्योंकि काफ़ी बच्चे इतनी पुरानी वैकेंसी है तो सेटल हो गए होंगे कहीं ना कहीं, लेकिन मोस्टली टेन परसेंट ही मुझे लगता है सेटल हुए होंगे। तो जनरल के स्टूडेंट्स जो होंगे, सामान्य कैटेगरी ओपन टू ऑल जो होता है, मुझे लग रहा है, ये मेरा एक्सपेक्टेशन है, ये G2S Academy की राय है स्टडी करने के बाद, सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स मतलब छः सौ पचास स्कोर अगर आ रहा है तो आप सेफ रहेंगे, क्योंकि इंटरव्यू नहीं है, डायरेक्ट इसी के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। इससे प्लस जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, सिक्सटी फाइव प्लस ही रहेगा। और ज़रूरी नहीं है कि इतना, ये मैं आपको आ, ऐसा स्कोर बता रहा हूँ, आप सिक्सटी के करीब अगर पहुँचते हैं तो आप ज़्यादा रॉन्ग अटेम्प्ट मत करिएगा। सिक्सटी फाइव प्लस मुझे जो लग रहा है जनरल के लिए आ, ये स्कोर आपका सेफ रहेगा। छः सौ प्लस भी होगा तब भी आपको ज़्यादा रॉन्ग अटेम्प्ट नहीं करने हैं, मैक्सिमम आप कोशिश करिए कि करेक्ट अटेम्प्ट करें। यूपी का ओबीसी जो है होगा वो मुझे लग रहा है लगभग सिक्स ट्वेंटी मार्क्स उसके लिए सेफ़ होंगे। और कट ऑफ नहीं बता रहा हूँ मैं, मैं सेफ़ मार्क्स बताऊँ, कट ऑफ की स्टडी में एग्ज़ाम के बाद आपको बताऊँगा। तो आपको बिल्कुल पैनिक नहीं होना है। अगर जनरल वाले लोग सिक्सटी प्लस जा रहे हैं, छः सौ मार्क्स आराम से बन रहे हैं, तो आप रॉन्ग अटेम्प्ट मत करिएगा, तुक्का मत मारिएगा। ध्यान रखिएगा कि ये जो आप नेगेटिव मार्किंग जो है वन फोर्थ है, आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान करेगी। आ, तो जो ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन है उसमें और ज़्यादा आपको पैनिक करेगा ये, तो ज़्यादा रॉन्ग मत अटेम्प्ट करिएगा। और एससी कैटेगरी के शेड्यूल कास्ट का मुझे लग रहा है सिक्स हंड्रेड मार्क्स सेफ होगा, ठीक है। और गर्ल्स का जो है यू गर्ल्स का जो अलग रिजर्वेशन होता है उसमें मुझे लग रहा है फाइव नाइन्टी फाइव एट्टी जो होगा वो सेफ मार्क होगा फॉर गर्ल्स के लिए यूपी। और एसटी का भी लगभग इतना ही होगा, फाइव एट्टी फाइव नाइन्टी के अप्रॉक्स। और डेट आपको पता ही है, उन्नीस तारीख को आपका एग्ज़ाम है, उन्नीस बारह दो हज़ार इक्कीस।
ठीक है। ऑल स्टूडेंट्स को, सभी स्टूडेंट्स को जो एग्ज़ाम दे रहे हैं, best of luck for your exam. और बिल्कुल पैनिक नहीं होना है, बहुत टाइम बाद आपका ये वैकेंसी आई है। मुझे पता है आप लोग काफ़ी पैनिक होंगे इसको लेके और काफ़ी टेंशन में भी होंगे। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि my dear आप लोग ज़्यादा पैनिक मत होइएगा और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जितना आप टेंशन लेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए दुविधाजनक होगा। और एंड मौके पर आपको एग्ज़ाम वाले दिन देखिए 19 को पेपर है आपको, 18 तारीख को आपको कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है। 18 तारीख को नॉर्मली आपको देखिए 17 18, ठीक है, आज 16 है, सत्रह अठारह को आपको क्या करना है, ज़्यादा देर नहीं पढ़ना है, मुश्किल से टू टू फोर आवर्स आप स्टडी करिएगा। उसके अलावा फ्री माइंड होके और चीज़ें जो होंगी वो करिएगा, रिवीजन करिए केवल और कुछ नया मत पढ़िएगा। सेवनटीन एटीन को आप देखिए, इसमें आप योगा ज़रूर करिएगा कंसंट्रेशन के लिए। आप मेडिटेशन सुबह शाम ध्यान लगा के कम से कम आधा घंटा सुबह आधा घंटा शाम आप मेडिटेशन ज़रूर करिएगा। एग्जाम के टाइम बहुत प्रेशर होगा स्टूडेंट्स में। 18 को आप कोशिश करिएगा कि जो चीज़ आपको अच्छी लगती है, कुछ मोटिवेशनल वीडियोस आप देखिएगा, मोटिवेशनल वीडियोस देखिएगा, नेगेटिव चीज़ें मत करिएगा। और आप जो अपना शॉर्ट नोट्स है उसको रिवाइज ज़रूर करिएगा। शॉर्ट नोट्स को रिवाइज करने में जो आप कई बार पढ़ चुके हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको प्रेशर भी नहीं फील होगा। वो आप कई बार पढ़ चुके हैं तो पॉजिटिव इंडिकेशन ही देगा आपको, पॉजिटिविटी ही लाएगा। और सत्रह को भी आप शॉर्ट नोट्स अपने पढ़ सकते हैं, ठीक। उन्नीस को जिस दिन आप पेपर देने जाएंगे, पेपर देने जाएंगे उसमें नींद आप कम से कम सिक्स आवर्स की नींद आप पूरी करिएगा और मैक्सिमम हो जाए तो सिक्स टू एट आवर्स की कोशिश करिएगा नींद पूरी करें। और एग्ज़ाम सेंटर जहाँ पे भी है आप एक दिन पहले ही पहुँच जाएं, वन डे बिफोर पहुँच जाइए, अपने शॉर्ट नोट्स लेके जाइएगा। उस दिन की जर्नी को अवॉइड करिएगा कि सेम डे हम जाके करेंगे। और I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगेगा और सभी स्टूडेंट्स को best of luck for your exam और अच्छे से एग्ज़ाम दीजिएगा। और जो भी आपका रिस्पॉन्स हो फिर फीडबैक आप हमें दीजिएगा कैसा हुआ आपका पेपर। हम आप लोगों से पेपर की डिटेल भी बाद में शेयर करेंगे कैसा पेपर हुआ। और अभी मैं आपको जो पेपर है सभी स्टूडेंट्स को बेस्ट ऑफ लक करता हूँ और अच्छे से एग्ज़ाम दीजिएगा, टेंशन मत करिएगा, बिल्कुल फ्रेश मूड में जो आए वही करिएगा। अभी जो लास्ट मौके पे है आपको केवल शॉर्ट नोट्स रिवाइज़ करने हैं और जो आप पढ़ चुके हैं उसी को रिवीजन करिए ताकि आपको ज़्यादा नया चीज़ कुछ मत पड़ेगा, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी आप लोगों को। I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा। Thank you for watching this video, thank you a lot.